नमस्कार साथियू नवजागरती यूटूब चैनल में आपका स्वागत है साथियू इस चैनल के मातिम से इस्टर्नोग्राफ़ केरियर के लिए इस्टर्नोग्राफ़ी के अभ्यास, नईने डिक्टेशन, स्पीट बढ़ाने की ट्रेक्स, सब्दचिन, बाक्यांस और टिप्स फोर सक्सेज आधी बताई जाते हैं केंदर सरकार एउम राजसरकार द्वारा आयोजेत की जाने वाली इस्टर्नोग्राफ़ी की परिक्छाओं में निश्चित सफलता है तो हमारे वीडियो देखते रहे और सीखते रहे साथियों ये सब आपको लगातार मिलता रहे इसके लिए क्रप्या हमारे नपजयगरती चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और ये अपने पहले से सब्सक्राइब कर लिया है तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद साथियों सॉल्ट हैंड में किसी भी प्रकार की कटनाई के समन्द में आप इमेल या कमेंट या मोबैल द्वारा समाधान ले सकते हैं मेरा नाम अजय सकसेना है साथियों बीडियों पसंद आए तो प्लीज लाइक और शेयर करना मत भूलिए को बार शेयर कि काव मोबैल या नाम यालिए झाल झाल साथिवे इस्टाप सेलेक्शन कमिशन से हर साल इस्टेनोग्राफर की हजारों रिक्पियां भरी जाती है साथिवे इस्टेनोग्राफी के तैयारी कर रहे हैं और इस्टेनोग्राफर बनने का सपना देख रहे हैं तो आपके लिए एक अच्छा चांस है, एक अच्छा मौका है S.S.C. में इस्टरनोग्राफर बनने का, साथ ही इसमें एपलाई करने के लिए डेट आ चुकी है, एग्जाम की भी डेट आ चुकी है, मैं आपको सौर्ट में इन सब की जानकारी दे रहा हूँ, S.S.C. स्टरनोग्राफर ग्रेट C और ग्रेट D का एग्जाम औल इंडिया लेवल पर होता है, इसे S.S.C. स्टाप सिलेक्शन कमिशन के द्वारा कराया जाता है, S.S.C. स्टरनोग्राफर ग्रेट D और ग्रेट C का एग्जाम जो होगा वो 27 अगस्त 2017 को होगा, और उसके लिए एप्लिकेशन फॉर्म आप से मांगे जाएंगे, उसकी भी डेट आ चुकी है, जो कि 17 जून 2017 से फॉर्म सुरू हो जाएंगे, आप एपलाई कर सकते हैं, 17 जून 2017 से. SSC Sternographer Grade C और Grade D दोनों ही के लिए important dates जितनी भी हैं, मैं सारी आपको बता तरे रहा हूँ. Application Form Submission Process will be started from 17 जून 2017, 17 जून से फॉर्म भरने स्टार्ट हो जाएंगे, जिनको आप उनलाईन भर सकते हैं. Last date apply करने की online और offline 15 जूलाई 2017 होगी, 15 जूलाई 2017 तक आप फॉर्म भर सकते हैं, apply इसमें कर सकते हैं. Admit Card will be issued from January 2018 तक, यहनि कि January 2018 में आपको Admit Card मिल जाएगा. Examination date मैं पहले भी बता चुका हूँ और फिर दुबारा बता रहा हूँ, 27 अगस्त 2017 को इसका exam होगा, अभी time है और आप अच्छे से इसकी तयारी कर सकते हैं. Result will be announced March 2018, इसका result announced कर दिया जाएगा, result आपका आजाएगा, इसमें March 2018 में, 2018 में, March में. Age क्या होनी चाहिए इसके लिए वो बता जिता हूँ में, age of candidate must lie in between 18 to 27 years. 18 से 27 वर्ष के बीच में candidate होना चाहिए जो apply कर रहे हैं, उनके लिए age. Age relaxation में जो छूट दी जाती है वो category के हिसाब सी, यानि कि 3 years relaxation will be given to the OVC candidates. OVC candidates हैं, उनके लिए 3 साल की छूट है, और SC, ST, जो candidate हैं, उनके लिए 5 years की छूट है, 5 साल की age में. Minimum educational qualification, 12th pass होना चाहिए, किसी भी university से, 12th pass from a recognized world या university से. Candidates who have passed 12th standard or equivalent examination या इसके समक्ष भी अगर होते हैं, 12th के तब भी आप इस फार्म को apply कर सकते हैं. Before applying the examination, candidates need to make certain whether they fulfill the stenographer eligibility जो stenographer के लिए 12th pass वाना चाहिए और इसके अलावा stenography भी आनी चाहिए. Any candidate should be 100, 100 world per minute for the post of stenographer grade C. Grade C के लिए 100, 100 सब्द प्रत मिनट की गती से, sort hand आनी चाहिए और 80 सब्द प्रत मिनट की गती से, sort hand आनी चाहिए grade T के लिए. All the candidates having the above stenographer eligibility criteria can apply online. इसको online apply कर सकते हैं. Application fee 100 rupees है, इसमें SCST इनको छोड़ करके बाकी सभी के लिए 100 rupees application fees होगी. यह fees non-refundable है, यह apply करने के लिए इसमें आप website www.ssc.nic.in पर जाकर के जादा जानकारी भी ले सकते हैं और इसी website पर जाकर के आप apply भी कर सकते हैं. कर सकते हैं. यक लो डोुचक और वो आ इंते डिंदक जब आगांवांगा आगांगा जिलाओाजाजंगांगा जो हम आगांगा जोचे डिस्टाजएगा जब हम आगांगा ढाला को पर एंदक Clemson